गुजरात के मुख्यमंत्री से शुरू करें और प्रधानमंत्री तक। भारतीयता पर हमेशा ज़ोर रहा है। भारतीय संस्कृति, सनातन संस्कृति, उसकी पुनर्स्थापना होनी चाहिए। जो कमजोरी है वो दूर होनी चाहिए। ये वो जो काम कर रहे हैं वो दरअसल उन्नीस में होना चाहिए था। सरदार पटेल का स्टैचू अगर आज बना है नरेंद्र मोदी के प्रधानमंत्री बनने के बाद तो ये उससे पहले की सरकारों के लिए शर्म की का विषय है। तो ये नाम जो आपने अभी कहा कि नाम कोई नया नाम तो आ नहीं रहा है, भारत नाम संविधान में भी है और भारत नाम होने से आपको समस्या क्या है? मतलब अगर अगर कोई इसमें गलत संदेश जा रहा हो, कोई कोई भारत के देश के विरोध में कोई उससे संकेत निकल रहा हो, तब भी समझ में आती है बात। तो ये ये काल्पनिक दुनिया में जी रहे हैं, इनको मालूम नहीं है कि इनके पैरों के नीचे से ज़मीन खिसक चुकी। ये दरअसल देश को तोड़ने वाली लाइन है कि यूनियन ऑफ़ स्टेट आप जैसे ही कहते हैं तो उस पर एम्फेसिस देते हैं तो इसका मतलब है कि कोई स्टेट चाहे तो इस यूनियन से बाहर जा सकता है। और तो इस तरह की बात विदेश में जाकर राहुल गांधी ने कही, उसके बाद कांग्रेस ने उसका समर्थन किया और कुछ पार्टियाँ उसका समर्थन करती हैं। तो ये ये भारत जोड़ो नहीं, भारत तोड़ो का जो जो की जो सोच है उसके तहत दिए जा रहे ये बयान है। नाम को लेकर हर भारतीय के मन में भारत शब्द हम आप आम बोलचाल में भी बोलते हैं तो भारत ही बोलते हैं, इंडिया नहीं बोलते हैं। तो इसलिए भारतवर्ष कितने हज़ार साल पुराना है, नाम है और देश है, ये ये सबको मालूम है। तो कांग्रेस पार्टी और उसके साथियों को दरअसल समस्या भारतीय संस्कृति और सभ्यता से है। उसके नामो निशान मिटाने की, की कोशिशें जो उन्नीस सौ सैंतालीस के बाद से कांग्रेस करती रही है, उससे पहले अंग्रेज़ करते रहे, उससे पहले मुगल करते रहे। उस उसी उसी कोशिश का, उसी प्रोजेक्ट का ये हिस्सा है कि भारत को जो है यूनियन ऑफ़ स्टेट्स बताओ, इन इंडिया इंडिया नाम जो है वो वो अच्छा है, भारत नाम खराब है। ये ये कौन तय करेगा? सवाल ये है कि अगर सरकार ये प्रस्ताव लेकर संसद में आती है संविधान संशोधन का नाम बदलने का, तो किसी पार्टी की ये हिम्मत है कि इसका विरोध करे, विरोध करके चुनाव में जाए। तो ये कहने के लिए जो है आप आप जो बातें बोल रहे हैं वो दरअसल विपक्ष जो सोच रहा है, बोल रहा है, वो जो आम लोग सोच रहे हैं, बोल रहे हैं, उसके ठीक विपरीत।